जो चिंता करता है वही आपका स्वामी होता है। रामायण और अन्य पुराणों के मुताबिक प्रभु श्री राम का जन्म पाँच एक सौ चौदह ईसा पूर्व हुआ था। प्रभु श्री राम अयोध्या के राजा दशरथ के बड़े बेटे थे। उन्हें भगवान विष्णु का अवतार कहा जाता है। यही नहीं, उनके विशेष कृत्यों की वजह से उन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम के नाम से भी जाना जाता है।